Hello friends, welcome to coaching on 24 तो देखिए आज हम जीला सिर्मोर के जितने भी महत्तव पूर्ण कोशनर बन सकते हैं उन्हों सभी को डिस्कस करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं तो देखिए सबसब पहले कोशनर के कौन सा जीला हिमाचल प्रदेश के दक्षिन भाग में स्थित है तो इसका राइट अंसर होगा सिर्मोर नेक्स्ट कोशन देखिए हैं कौन सी नदी हिमाचल प्रदेश के जीला सिर्मोर को दो भागों में बांटती है तो इसका जो राइट अंसर होगा ब्योगा गिरी नदी और गिरी नदी किसकी साइक नदी है? जमुना की नेक्स्ट कॉइश्ट है के कियारदा दुन गाटी हिमाचल प्रदेश कि किस जिले में स्थित है तो इसका राइट अंसर होगा सिरमोर में इसके लाब अन्य गाटियां जो कि सिरमोर जिले में स्थित है वो होंगी दार्टी-धार और सैंदार और देखे, क्यारदा दून गाटी सिर्मोर जिले की सबसे उपजाओ गाटी है इसे सिर्मोर जिले का अन्न का बंडार भी कहा जाता है तो जे भी आप याद रखेंगे Next question है, जे जमुना नदी सिर्मोर से ही होकर भेथती है जे भी आप याद रखेंगे से हिमाचल प्रदेश को शोड़ कर जमुना नदी उत्राखंड में परवेश कर जाती है तो आपको इसका हिमाचल प्रदेश में परवेश कहां से करती है और निकलती का हिमाचल प्रदेश को शोड़ कर दूसरे प्रदेश में कहां से परवेश करती है तो दोनों चीजे आपक हिमालिया और वितरी हिमालिया है किस जिले को टच करता है किस राज्य से हिमाचार प्रदेश के जादा परशूराम ऑव़ॉर्ट किस को में हम सब एक बिडियो लेंगे बिविद करकर उस पर सारे question हम discuss करेंगे पहले हम discuss districts को cover कर लेते हैं तो नदियों नुदियों का अगर मैं ज्याद है इसमें ना भी करूं तो उसमें हमें cover कर लोगा और मोक टेस्ट भी होंगे आपके तो जब उन्हों नदि किस तान से प्रवेश्च करते हैं तो खोदरी माजरी से ठीक next question बहुत important question है गिरी नदि का उद्गम स्थाल है तो आपका right answer होगा Cooper Choti Jubal ठीक कूपर चोटी कहां पर है जुबल जगावी को ऐसे दे रखा था जुबल तो परनतों आपको कूपर चोटी भी जाद रहना चाहिए ठीक तो सिर्मोर के प्राचिन निवासी थे तो कुलिंद थे और next question है कि तारीख ए रियासत सिर्मोर किताब के लेखक कोन है तो आपका right answer होगा रंजोर सिंग ठीक तो देखिए बाकी सब कुछ तो ठीक है सिर्मोर का प्रनतों सिर्मो देखिए जो इन्होंने बुक लिखी है तारीख है रियासत सिर्मोर इसके according अगर हम चले तो इनके according कहा गया है कि जो इसकी स्थापना की गई है वो की गई है राजा रसालू ने की थी और देखिए कभी-कभी ऐसा पूशे जाता है कि जो सिर्मोर के जो शासक थे तो मूलत टिकर कराएंगे क्योंकि आपको option में जही दे रखा होगा अगर option ऐसे particular mention करकरा कि जैसे कि 1195 में सिर्मोर इसके स्थापना किसे न की थी तब आप अपना जो राइट अंस लगाएंगे बेल आएंगे शुबंश परकाश ठीक शुबंश परकाश परन्तु अगर जनरली ऐसे option में के कोशन आपकी कराएंगे सिर्मोर इसका स्थापव किसे माना जाता है तब आप वहेंगे राजा रसालु को ठीक राजा रसालु यह वैसे हैं इस का अंसर और देखिए जब राजा रसालु परकाश रहेगी cer claim सिर्मोरी ताल इसकेपर राज्दानी बनाई किसके बन परन तो अगर मैं बिल्कुल एकुरेट बताओं तो सबसे पहले सिर्मोरी ताल और हुआ क्या था कि गिरी नदी में बाड आए थी जिसके कान जे सिर्मोरी ताल नाम के जगव बहे गई थी फिर उसकी राज़ाने का कोशन आता है कि बाड में बहेने के कारण सिर्मोरी ताल जो की बाड में बहे गया उसके बाद सिर्मोर यासत का मुख्याले कहां बनाया गया तब आपका अंसर होगा राजबन जाने की सिर्मोरी ताल बाड में बेह जाने की कांड़ फिर इसकी जो राजदानी बनी सिर्मोर यासत की वो बनी राजवन राजवन वहीं जहां पर सिमेंट फेक्टर भी स्थे था ठीक तो next देखते हैं आपको देखें जो याद रखनी राजवन राजवन परारंबिक एक सिर्मोरी ताल परारंबिक उसके बाड़ राजवन एक कलसी याद रखनी है रतेश और नहन बस यह आपको याद होने चाहिए बैसे और भी बहुत है हार्ट कोटी दलेट बहुत सी जगह इनकी इसकी राजवन परिवर्तित की गई है तो next question देते हैं कि किस राजवन ने सिर्मोर की राजवन से कलसी स्थानांतरित की जिस बेरी बेरी इवोर्ण question कहा रहूं इसको मैं एक तो राजवन से कलसी वाला question एक होगा कलसी से नान यह दो question बहुत ही वोटन रहेंगे ठीक तो सबसे पहले बात करेंगे कि राजवन से कलसी तो राजवन से कलसी किसे ने स्थापित की स्थानांतरित की तो उदित परकाश ने ठीक उदित परकाश ने देखें नीचे मैंने लिख रखा कि किस राजा ने राज़दानी कहां कहां प्रस्थापित की स्थानांतरित की देखें अब हमारी जो राज़दानी बन चुकी है वो कहां बन चुक है, राजबन देखिए, इसके बाद एक राज़ा आएगा, सुमेर परकाश वो राज़बन से राज़दानी को ले जाएगा, रतेश ठीक, फिर उसके बाद एक राज़ा आएगा, सूरज परकाश बोर स्रमोर रियासत की राजदानी ले जाएगा रतेश से पुने कलसी ठीक क्योंकि पहले कलसी थी सोरी पुने कलसी ले जाएगा क्योंकि राजबन से कलसी हुई फिर कलसी से रतेश, रतेश से पुने कलसी और किसके दोरा सूरज अपरकाश को दोरा देखे जे भी important नहीं है एक तोर सिर्फ आपको जे पता हो चाहिए कि राजदानी कौन-कौन सी रही है उनके सिर्फ नाम पता हो चाहिए जो मैंने question के रूप में लिखे हैं बहुत ही important रहेंगे कि राजाओं के नाम से अगर आपका question बनता है कि किसे ने राजदानी का स्थानांतरित की तो वो एक तो बनेगा उदृत परकाश वाला जो मैं जहां add कर चुका हूँ दूसरा बनेगा करम परकाश वाला जिन्होंने कल्सी से नाहन स्थानांतरित के जह दो question बनेगे बाकी सिर्फ आपको इनके राजदानीयों के नाम याद रखने की सिरमोड की जे-ले राजदानीया रहे चुकी है बाकी जो स्थानांतरित वाले question बनेगे वो दो ही बनेगे तो रतेश से कलसी, देखे इसके बीच एक और आजा हुए है, तो उन्होंने कलसी से हाटकोटी भी स्थानांतरित किये, उसके बाद फिर हाटकोटी से नेरी गाउ, नेरी गाउं से जोगडी किले में, जोगडी से देवठल में, देवठल से पुने कलसी में, तो जे आपको कल्सी और नहन जये जयाद रहने चाहिए सिर्फ आपको और देखी कोशन अगला बनता कि किसने सिरमोर रियासद की राजदानी काल्सी से जा कल्सी से नहन बदली जये भी very very important question एक राजवन से कल्सी, एक कल्सी से नहन जये दो important question होगी जिसने राजवन से कलसी की बेउधित परकाश और फिर जिसने कलसी से नाहन बदली वो कर्म परकाश तो जे आप भी आज़ाए देखिए नेक्स्ट कोश्टन है कि राविनगड किला स्थित है देखिए राविनगड रियासत भी है जो कि अब शिमला में स्थित है शिमला के अकोर्डिंग रियासत थी जे राविनगड रियासत परन्तु पुशार के राविनगड किला स्थित है तो सिर्मोर में किस के दारा बनवाया गया बीर परकाश आपको जे नहीं पता होना चाहिए कि कि किले किस डिस्टिक में स्थित है ठीक नेक्स्ट के बाला सुंदरी मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है तो बाला सुंदरी मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है तो सिर्मोर में देखिए से तिरलोकनाथ मंदिर कुछ तिरलोकनाथ मंदिर जा तिरलोकपूर मंदिर भी कभी-कभी लिखा हुआ आता है बाला सुंदरी नहीं दिया रखा होता है बहां पर तो वो भी थोड़ा आप याद रखेंगे और इसे कुछ 84 गंटियों वाली माता भी कहा जाता है तो प्रन्तु आपको ऐसे आएगा कि बाला सुंदरी मंतिरी माजरब देश के किस जिले में स्थीत है ठीक और इसकी आपको किसमें बनवाया है जै दीप परकाश दोरा ठीक नेक्स कोश्चन है कि नहन शेहर की नीव किस राजा दोरा रखी गई जे भी बहरी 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 पॉनट कोश्चन है तो किन के दोरा रखीगे करम परकाश जे करम परकाश वही है जिन होने राजदानी कलसी से नाहन स्थानांत्रित की कलसी से आपको बहुत नाहन लेकर गए और नाहन शेहर किस रापना की ठीक नेक्स कोश्चन है कि गुरु गविंद सिंग पॉनटा साहिव कब आए तो कब आए 1684 इसवी में आए और 1688 इसवी तक वहां रहे ठीक तब राजा थे मेदनी परकाश मेदनी परकाश ने जगनात मंदिर का निर्वान करवाया है जे आपको जाद नहीं रखना कि जगनात मंदिर का निर्वान करवाया है आपको जे जाद रखना कि जगनात मंदिर सिर्मोर डिस्टिक में है एक जगनात मंदिर हमने डिसकस कर चुके हैं एक हम बाला सुंदरी मंदिर ठीक नेक्स्ट एक और मंदिर जो कि सिर्मोर डिस्टिक में स्थेता है कटासन देवी का मंदिर स्थेता है देखे कटासन देवी का मंदिर का स्थेता है सिर्मोर जिले में किसके दोरा बनवाए गया जगत परकास दोरा 1775 में अब हमने तीन मंदिर डिसकस कर लिए कौन कौन से, बाला सुंदरी मंदिर, सिर्मोर डिस्टिक में, जगनात मंदिर, सिर्मोर डिस्टिक में, कटासन देभी मंदिर, सिर्मोर डिस्टिक में, ठीक, और देखते हैं झाल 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 झाल